नमस्कार दोस्तों, नेशनल हेल्थ मिशन द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए एक और अपडेट वेबसाइट पे आ चुका है। आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है admit card for written test. तो दोस्तों देखिए, रिटन टेस्ट के लिए ADMIT CARD यहाँ पे जारी कर दिए गए हैं। जो भी आपका यहाँ पे एग्ज़ाम है सात मार्च 2021 को यहाँ पे रहने वाला है और आप सभी लोग को यहाँ पे एग्ज़ाम में शामिल होना है। ई ADMIT CARD आप लोग यहाँ पे डाउनलोड कर लें और इसको मैं आपको यहाँ पे पूरा रीड करके बता देता हूँ। लिखा हुआ है follow the link for downloading your e admit card for the written test for the position of community health officers C H O N H M Tripura which is scheduled on March सात दो हज़ार इक्कीस। तो आप सभी लोगों को यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको लिंक यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी गई है डाउनलोड करने के लिए। अपने अपने ई ADMIT CARD आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर लें और रिटन टेस्ट आपका यहाँ पे होने वाला है। पोस्ट आपको यहाँ पे बताई जा रही है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की पोस्ट यहाँ पर रहेंगी और NHM TRIPURA द्वारा ये वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई थी और इसका जो एग्ज़ाम है आयोजित यहाँ पे करा जाएगा, शेड्यूल यहाँ पे किया जाएगा सात मार्च 2021 को। तो ADMIT CARD को बिल्कुल यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। आगे का जो पेज है कुछ इस तरीके से यहाँ पे नज़र आएगा। तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आप सभी लोग को अपना अपना ई ADMIT CARD को डाउनलोड करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत आपको यहाँ पे पड़ेगी, आपका एप्लीकेशन आईडी और आपका डेट ऑफ बर्थ। तो एप्लीकेशन आईडी आप लोग यहाँ पे प्रोवाइड कराएंगे और जो भी डेट ऑफ बर्थ था आप लोगों ने एग्जाम फॉर्म फिल करते समय इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई थी डेट ऑफ बर्थ की, तो वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिल करना है। और ADMIT CARD को डाउनलोड करने के लिए फाइनली सबमिट के ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आगे जो है आपका यहाँ पे ADMIT CARD डाउनलोड हो जाएगा। तो पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है। दोस्तों देखिए, रिटन एग्ज़ाम है और रिटन एग्ज़ाम का syllabus मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये पूरा नोटिफिकेशन है जो जारी हुआ था। कुल मिला के 180 पोस्ट थी, सभी कैटेगरीज को मिला के syllabus की जानकारी नीचे आपको यहाँ पे दी जा रही है। दोस्तों देखिए, आपका यहाँ पे एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम में आपको यहाँ पे सब्जेक्ट बता दिए गए हैं। जीके से यहाँ पे देखिए 10 नंबर का आपका यहाँ पे कवर किया जाएगा। बेसिक एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से 5 मार्क्स का यहाँ पर रहेगा। चाइल्ड हेल्थ का 10 मार्क्स का यहाँ पर रहेगा। एडोलेसेंट हेल्थ से देखिए 5 प्रश्न यहाँ पे पूछे आएंगे। इसके साथ साथ मैटरनल हेल्थ और फैमिली प्लानिंग, तो दोस्तों देखिए एमएस से यहाँ पे देखिए 15 है और फैमिली प्लानिंग से 10 प्रश्न यहाँ पे यहाँ पे पूछे आएंगे। कम्युनिकेबल डिसीजेस के जो है आपके यहाँ पे 10 प्रश्न यहाँ पे रहेंगे। इसके साथ साथ नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस के 10 सवाल हैं। न्यूट्रिशन के 5 सवाल रहेंगे। स्किल के देखिए यहाँ पे स्किल बेस्ड यहाँ पे कुछ सवाल हैं, इसके आपके 5 प्रश्न यहाँ पे आएंगे। और अंत में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं basic concept of public health, तो 15 सवाल आपके यहाँ पे इसमें यहाँ पे पूछे जाएंगे। कुल मिला के 100 नंबर का ये पूरा आपका यहाँ पे पेपर यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों देखिए, अगर आप लोग यहाँ पे क्वेश्चंस चाहते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट चाहते हैं, दोस्तों, आप सभी लोगों को एक हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की MCQ जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दिए गए हैं। ये पीडीएफ फाइल यहाँ पे रहेगी, आप लोग इसको यहाँ पे परचेस कर लें और परचेस करके जो है आप लोग उसको यहाँ पे डाउनलोड कर लें। हंड्रेड रुपीज़ इसका यहाँ पे अमाउंट यहाँ पे रहने वाला है। सौ रुपये में आप लोग यहाँ पे इसको यहाँ पे ख़रीद लें और एक हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर लें। तो दोस्तों, परचेज़ करने के लिए आप सभी लोग को क्या करना है, इसी वीडियो के नीचे जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लोग यहाँ पे लिंक ले लें और आप लोग इसको यहाँ पे परचेज़ कर लें और तैयारी आप लोग यहाँ पे शुरू कर दें। और लिंक के माध्यम से अगर आप लोग यहाँ पे परचेज़ नहीं कर पा रहे हैं तो चैनल के व्हाट्सएप के माध्यम से भी आप लोग जो है पीडीएफ आप लोग यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। Seven four one double five four three six five nine ये चैनल का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है और पीडीएफ चाहते हैं तो आप लोग जो है इस पे हमें यहाँ पे संपर्क करें। ये व्हाट्सएप नंबर हमारा यहाँ पे रहने वाला है। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा जरूर बताएं। लाइक करें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग पूछ सकते हैं। और सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे की जानकारी आपको इसी तरीके से आगे भी मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक कर लें और NHM Tripura द्वारा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की हर एक अपडेट्स की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.